हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल एवरीडे फोकस में। प्यारे दोस्तों, यूपी डाक विभाग से रिलेटेड बहुत बड़ी अपडेट लेकर आ चुका हूं। जी हां दोस्तों, डेट बढ़ गई है, सात मई इसका जो है रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट जो है वो बढ़ गई है। साथ ही दोस्तों, क्या ये भर्ती क्लियर होगी और मैं आपको बताऊंगा कि पिछले साल कितनी कट ऑफ गई थी और अब की बार कितनी कट ऑफ जाएगी, एक सौ एक परसेंट प्रूफ भी दिखाऊंगा। तो प्लीज़ पूरा वीडियो आप लोग ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चलिए मैं लेके चलता हूँ आपको ऑफिशियली वेबसाइट पर। तो पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि डेट बढ़ गई है। तो यहाँ पे देख सकते हो सरकारी रिजल्ट के ऑफिशियली वेबसाइट पर जो है 20 अप्रैल 2020 को छः बजकर उन्नीस मिनट पर जो है अपडेट यहाँ पे जारी की गई है। नीचे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे उत्तर प्रदेश सर्कल सेकंड का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे फॉर्म लास्ट डेट देकर रखा है सात पाँच दो हज़ार बीस। तो सात मई 2020 तक जो है आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो उत्तर प्रदेश सर्कल सेकंड से रिलेटेड। ठीक है, यहाँ पे आप लोग जो है देख सकते हो। अब बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ऑफिशियली वेबसाइट पर भी जो अपडेट जारी की गई है, यहाँ पे नीचे देख सकते हो सात पाँच दो हज़ार बीस, सात मई हो गई है। और मैं सबसे पहले बात करूंगा प्यारे दोस्तों जो है रिजल्ट डिक्लेयर की गई है बिहार के लिए। मैं बात करूंगा बिहार का जो है कट ऑफ कितना गया है। बिहार एक हज़ार तिरसठ जो है वैकेंसी रिलीज की गई थी। ठीक है, तो दोस्तों बिहार का कट ऑफ यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही हाई कट ऑफ जा रही है। बेगूसराय से यहाँ पे देख सकते हो सोनू कुमार 95 परसेंट, एस सी कैटेगरी इनकी है, साथ ही ओबीसी कैटेगरी की भी यहाँ पर 95 गई है। और ओबीसी यहाँ पे नीचे देख सकते हो 95.5। इस तरह से जो आप लोग कट ऑफ देख सकते हो कितनी हाई कट ऑफ जा रही है। और मैं सबसे लो कट लो कट ऑफ आपको दिखा दे रहा हूँ। नीचे आप जाओगे तो दोस्तों मैंने चेक कर लिया है, जो बिहार का कट ऑफ है 95 प्लस है। ठीक है, सभी कैटेगरी के लिए S C, S T, O B C, general के लिए सभी के लिए 95 प्लस जो है कट ऑफ गई है। ठीक है, अब महाराष्ट्र का मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों महाराष्ट्र में देख सकते हो तीन हज़ार छः सौ पचास वैकेंसी है। ठीक है, तीन हज़ार छः सौ पचास वैकेंसी है। और इसी से रिलेटेड जो है उत्तर प्रदेश में भी कट ऑफ बनेगी। तो यहाँ पे 94.5 परसेंट देख सकते हो कट ऑफ ओबीसी के लिए, 96.15 कट ऑफ, 92 89 जो है एसटी के लिए मिनिमम गई है कट ऑफ, 93 यूआर के लिए, 94 यूआर के लिए, इस तरह से जो है देख सकते हो। और सबसे कम जो है कट ऑफ देख सकते हो 87.83 कट ऑफ गई है पीडब्ल्यूडी के लिए, जो कि पीडब्ल्यूडी के लिए बहुत ही कम कट ऑफ जाती है, बट यहाँ पे 87.83% जो है पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए गई है। तो अब मैं बात करता हूँ उत्तर प्रदेश के लिए। तो उत्तर प्रदेश के लिए 93 या 94 प्लस परसेंट जो है कट ऑफ जाएगी, मैं लिख के दे रहा हूँ आपको 93 प्लस परसेंटेज, ठीक है। इससे ऊपर अगर आपका परसेंटेज बन रही है तो समझो कि आपका जो है क्वालिफाई क्वालिफाई कर गए हो। और जो वैकेंसी है बिल्कुल क्लियर होगी। एक बार 2017 में वैकेंसी निकाली गई थी, जो कि अभी तक उसका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं की गई है, बट ये जो वैकेंसी है, ठीक है, 2020 में जो रिलीज की गई है, ये बिल्कुल मुझे कंफर्म है, मैं आपको बता रहा हूँ, विश्वास दिलाता हूँ, 3 से 4 महीने के अंदर जो है इसका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। बिल्कुल कंफर्म है इसका रिजल्ट आएगा। तो जिनका 93 प्लस परसेंट बन रही है वे सेफ हैं, उनका रिजल्ट बनने का चांस बहुत ही ज़्यादा है और भर्ती बिल्कुल क्लियर होगी। और 7 मई 2020 तक जो है लास्ट डेट बढ़ गई है, अप्लाई कर सकते हो 7 मई तक। तो वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। मैं ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जाके खुद कट ऑफ चेक कर सकते हो और कोई भी क्वेरी हो ऑफिशियली वेबसाइट पर जाके देख सकते हो। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best.